पर मैं लोगों से कहना चाहता हूँ, कम, मेक इनी नी साल की सुरुवात मनोज बाजपई के लिए शांदार रही अबनेता की फिल्म दफैबल वर्णिंग फिल्म फेस्टिवल में पहुंच गई है वहीं जोरम की पटकता एकेडमी लाइबरेरी के मुख्य संग्रे का हिस्ता बनी इसके साथ ही उनके वेव प्रोजेक्ट किलर स्टूप को भी सकरात्मक प्रतिक्रिया मिली है अबनेता की जोरम वापस से सिनेमा घरों में रिलीज हुई और जिसे लेकर वो फूले नहीं समा रहे मनुज बाचपई हालिया इंटर्वी में प्रोजेक्ट के चुनाओ और सफलता पर खुल कर बात करते नजर आए हालिया इंटर्वी में बाचपई ने कहा कि उन्हें खुसी है कि लोग आखिरकार उनकी पसंद पर ध्यान दे रहे है और उन्हें स्विकार कर रहे है मनुज बाचपई ने अपनी साहसी विकल्पों के बारे में बात करते हुए कहा कि ये वो परियोजनाए है जो मैं कई सालों से कर रहा हूँ इससे मुझे खुशी होती है पर उन पर ध्यान दिया जा रहा है और ये ज़्यादा खुशी की बात आत्मविश्वास एक ऐसे चीज है जिसके साथ मैं इन विकल्पों के साथ आगे बढ़ रहा हूँ ऐसा नहीं है कि स्विक्रिती मुझे आत्म विश्वास दे रही है द्रण विश्वास हमेशा था और हमेशा के लिए बना रहेगा अब ऐसा हो गया है कि लोग उस कंटेंट का स्वागत कर रहे हैं और मैं इससे अवीब होत हूँ बाचपी नहीं कहा है कि विकल्पों पर ध्यान सिर्फ 5 साल पहले ही मिलना शुरू हुआ था और इसके बदलाओ का स्रे वे OTT को देते हैं अविनेता ने कहा कि मैं कई सालों से इसमें हूँ लेकिन पिछले 5 साल से OTT स्पेस आने के साथ दर्शक मेरी फिल्मों के लिए खुल कर बातचीत कर रहे हैं पशंद कर रहे हैं इस पर मुझे कर्व है अपनी पसंद के बारे में बात करते हुए दे फैमली मैन स्टार ने कहा है कि ये किसी ये निकारन से नहीं बलकि पूरी तरह से सिनेमाई गुडवत्ता के आधार पर चुने के विकलपों में से एक है ये बॉक्स आफिस या पैसों के लिए नहीं था मैं अपनी फिल्म के रिलीज होने के बाद भले ही वो नुक्सानिया विफलता को आप से बताने लगूं लेकिन बाद में मेरे विश्वास का जो तंतर है वो इतना बहतरीन रहता है कि उससे हमें फरक ही नहीं पड़ता मैं अंतर तक अपनी फिल्मों और निदेशकों पर कायम रहता हूँ जब फैबल की बात आती है तो ये बात बर्लिन अंतराश्री फिल्म मोहत्सों में प्रमुक्स रेडियों में से एक प्रतिस परधा करने वाली भारत की एक मातर फिल्म हो जाती है इसका निर्देशन राम रिड़ी ने किया है मनोज ने आगे बताया कि ये फिल्म है एक ऐसी सुरुवात है इस फिल्म की योजना कई साल पहले उन्होंने बनाई थी जब इसकी शूटिंग शुरू हुई तो पहले लागडाउन की गोंचना की गई और फिल्म कई परिक्षणों से गुजरी हमें खुशी है कि फिल्म अच्छी बनी है और फिल्म की गुडवत्ता अच्छी है इसका मतलब ये भी है कि यहां से यात्रा काफी शांदार होने वाली है कुल मिलाकर मनोज बाजपे इस वक्त सात्वे आसमान पर नजार आ रहे है क्योंकि उनकी जो सफलता है उनकी मेहनत है वो रंग ला रही है देखना ही है कि बॉक्स आफिस पर आने वाले दिनों में उनकी जितनी भी फिल्मे रिलीज होंगी उनका क्या परड़ाम होगा और दरसक उनको कितना पसंद करेंगे ब्यूरो रिपोर्ट नई दिल्ली